So hey guys, welcome back to our new video. आज के हम इस वीडियो में आपको दिखाएंगे बिल प्रो सॉफ्टवेयर के अंदर ज्वेलरी सेगमेंट के लिए कैसे बिलिंग करते हैं और कैसे स्टॉक ऐड किया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे एडमिन सिलेक्ट करके पासवर्ड भी एडमिन सिलेक्ट करके लॉगिन क्लिक कर लेना है। उसके बाद आइटम डेटाबेस में जाना है। आइटम पे क्लिक करके यहाँ पे लिस्ट में जाने के बाद कुछ प्रोडक्ट हम लोगों ने पी एल ऐड करके रखे हैं, जैसे कि रिंग और डायमंड रिंग आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपके और भी प्रोडक्ट आप ऐड कर सकते हो। आर्टिकल्स में आप जितने भी आपके आर्टिकल्स हैं ज्वेलरी सेगमेंट के आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद परचेस में जाना है। परचेस में आपको सप्लायर डिटेल में जो भी आपके सप्लायर है जहाँ से आप माल लेते हो उनको ऐड कर लेना है। और उसके बाद आप परचेस में आइटम डाल दीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पे रिंग डाल रहा हूँ, रिंग को सिलेक्ट किया और टेन क्वांटिटी हम लोगों ने वहाँ से परचेस की है, तो हम लोग टेन क्वांटिटी यहाँ पे डाल के परचेस का जो रेट है हमारा पर पीस का वह यहाँ पे ऐड कर रहे हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे दूसरा प्रोडक्ट। दूसरा प्रोडक्ट जो है डायमंड रिंग है और डायमंड रिंग भी हम लोग ऐड कर लेंगे यहाँ पे और उसकी भी क्वांटिटी यहाँ पे हम लोग पाँच डाल के उसको ऐड कर लेते हैं और उसका भी परचेस रेट डाल के ऐड कर लेते हैं। Then उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे दो ऑप्शन है जैसे कि आप देख सकते हैं, सेव, ऐड और क्लोज। तो सबसे पहले आपको ये सेव पे क्लिक कर लेना है। सेव पे क्लिक करने के बाद आपको रिसीव पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको ऐड कर लेना है। तो ये सारे परचेज के एंट्रीज है आपके स्टॉक में ऐड हो जाएंगे। उसके बाद आपको सेल्स वाली विंडो ओपन कर लेनी है। उसके बाद सेल्स में आपको कस्टमर का नाम, एड्रेस अगर डालना है तो आप यहाँ पे कस्टमर को सिलेक्ट करके सेल्स में उसका नाम, एड्रेस डाल सकते हो। यहाँ पे हम लोग अभी एक बिल बनाएंगे डायमंड रिंग का। तो यहाँ पे आपको स्टॉक दिख रहा है, एग्जिस्टिंग स्टॉक फाइव क्वांटिटी आपको शो हो रही है। तो इस तरीके से आपको स्टॉक भी पता चलेगा। उसके बाद यहाँ पे अपने पास बिलिंग में तीन इंच ए फोर और ए फाइव का बिल प्रिंटिंग ऑप्शन है, उसमें हम लोग सबका चहेता ए फाइव वाला सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जीएसटी नंबर ऊपर शो हो रहा है, आपका कंपनी का नाम Radhika jewellers, mobile number, address, date and time, bill number, सारा कुछ यहाँ पे शो हो रहा है। और बायर की डिटेल्स भी आ रही है, बायर का जीएसटी नंबर भी आ रहा है, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में प्रोडक्ट के डिटेल्स भी आ रहे हैं और यहाँ पे एचएसएन कोड भी डाल सकते हैं, क्वांटिटी, प्राइस, जीएसटी कितना लगा है। जीएसटी में आप ब्रेकअप भी देख सकते हैं नीचे प्रॉपर तरीके से। इसको आप इंक्लूसिव और एक्सक्लूसिव दोनों तरीके से आप रख सकते हो। और यहाँ पे आपका नीचे स्टैम्प लगाने के लिए जगह दिया है कंपनी का स्टैम्प लगाने के लिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.